Good morning kids, okay, today we are going to see our next activity, activity is rooms of home, activity is rooms of home, rooms of a home, home means हमारा घर, हमारा जो घर हर हमारे घर में जो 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 rooms रहते हैं, उसे हम क्या कहते है rooms of a home, हमारे घर में अलग-अलग तरह के rooms होते हैं, जैसे की kitchen room, bedroom, bathroom, yes or no, we use all these rooms, हम इस घर में रहते हैं, तो हमारे घर में अलग-अलग type के rooms भी रहते हैं, तो आज हम देखेंगे इस activity में हमारे घर में कौनसे-कौनसे rooms होते हैं, connect the objects to the rooms in which they are seen, अभी आपको क्या करना है, आपको connect करना है, मतलब आपको एक line draw करनी है, जो भी object जिस room में available होता है, उसे हमें connect करना है, for example, हमारे पास क्या है, cooker, now this is a cooker, now cooker हम कहाँ पर रखते, is it in kitchen or is it in bedroom, cooker हम कहाँ पर रखते, आपने घर पे देखा रहेगा, cooker हम कहाँ पर रखते, kitchen में रखते, cooker हम bedroom में रखते क्या, no so आपको क्या करना है connect करना है means आपको cooker से एक line draw करनी है किस तरफ kitchen की तरफ okay I will show you see like this just draw a line आपको ऐसे connect करना है next is what is this this is a bed bed यह bed क्यों use करते हैं हम सोने के लिए use करते हैं right अभी हम bed को kitchen में रखते हैं क्या no आपने घर पे देखा रहेगा आपके घर पे kitchen में आपको क्या क्या देखेगा for example this cooker gas or tap spoons utensils mixer fridge हम यह सब kitchen में use करते हैं लेकिन bed bed हमारा कहा पे रहता हम कहा पे सोते हम bedroom में सोते राइट तो bed हम कहा पे connect करेंगे हमारा bedroom कहापे see here is the bedroom so हमें क्या करना है हमें इस बेड को bedroom के लिए connect करना है तो आपको क्या ऐसे line crypto करना है next क्या है हमारे पास next a spoon and a plate यह spoon है और एक plate है spoon और plate हम कहाँ पे रखेंगे खाना खाने के बाद हम हमारा spoon और plate कहाँ पे रखते है bedroom में? no हम कहाँ पे रखते है kitchen में so आपको क्या करना है you have to connect it in a kitchen now next next is a cup and a saucer इसमें हम क्या करते है cup and saucer में हम चाय पीते तो हम चाय पीने के बाद हमारा cup और saucer कहाँ पे रखते है right हम कहाँ पे जाते है kitchen में जाते है हमारी मम्मी किस में रखते है cup and saucer kitchen में so you have to join it like this connect it like this now next this is a gas everyone knows this is a gas हम गैस पे क्या करते है cooking right हम खाना बनाते हैं गैस पे तो हमारी gas खाना बनाने हम गैस कहाँ पे रखते हैं खाना बनाने के बाद क्या हम इसमें रखते हैं बेडरूम में no it is in kitchen right so आपको क्या करना है kitchen में उसको connect करना है next is oven now this is a oven oven में हम क्या बनाते बहुत सारी चीज़े biscuits, bakery products कुछ भी चीज़ कोई भी खाना गरम करना होता हम किसमें करते हैं oven में और हमें ये oven कहाँ पे दिखता है अगर आप एक बार आप एक बार अपने kitchen में जाए और आपको kitchen में ये सब सारी चीज़े दिखेंगी ये सब आप सारी observe करो आपको ये kitchen में दिखेंगी तो आपको easy हो जाएगा to identify कि हम ये सब चीज़े kitchen में रखते हैं या bedroom में आप एक बार ये activity करने के बार kitchen में और bedroom में जाके देखें आपको दिखेगा कि हम कौनसी चीज़े kitchen में रखते हैं और कौनसी चीज़े हम bedroom में रखते हैं नाव next is a mirror and a table ये क्या है mirror mirror means एक आईना जिसमें हम खुद को रोज देखते हैं ये कहा पे रखेंगे हम kitchen में no right see you can see it in a bedroom आप रोग देख सकते हैं हमें ये कहा पे दिख रहा है bedroom में आपको क्या करना है उसे bedroom के लिए connect करना है right next is a mixer mixer ममी इसका यूज़ करती है ना घर पे mixer का कुछ भी अगर हमें grind करना हो छोटा करना हो तो हम किस में करते है mixer में right तो हमें ये mixer कहा पे दिख रहा है see yeah see in the kitchen so हमें क्या करना है उसे connect करना है okay now next next is a क्या है ये can anyone tell me tea pot okay और ये हमें इसमें हम क्या रखते है चाय अगर इसमें हम चाय रखते है तो ये हम bedroom में रखेंगे क्या no right ये हम किस में रखेंगे kitchen so you have to join next is a cupboard cupboard हम किस में रखते है cupboard can anyone tell cupboard हम kitchen में रखते है क्या no what is this this is a fridge cupboard हम कहां पे रखते है see in the bedroom क्या हम आपको दिखाई दे रहा है same cupboard yes you just have to join it next is a lamp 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 का use हम क्यों करते है इससे हमें उजाला मिलता है रोशनी होती है lamp से yes or light आती है तो ये lamp हम किस में use करते है see अगर आपको दिख रहा है क्या bedroom में कहां पे lamp दिख रहा है see yes here is the lamp very good you have to just join the make a line okay now next is a what is remaining fridge fridge और ये क्या है fridge तो आपके घर में रहेगा आपको दिखाई देगा कि fridge हम कहां पे रखते है yes हम fridge कहां पे रखते है in a kitchen so you have to make a small line like this and join it to the kitchen okay चलो अभी हम देखते हैं हमने क्या क्या kitchen में रखा है और क्या क्या bedroom में रखा है okay now see कौन सा first object था cooker वो हमने कहां पे रखा है kitchen में next object क्या था gas gas हमने कहां पे रखा है see here in the kitchen next is a spoon and a plate yes we eat in it हम यहां इसमें खाना खाते है तो हम यह कहां पे रखते है kitchen में next is a tea cup यह कहां पर रखते हैं kitchen में so हमने इससे कहां पे जॉइन किया kitchen में next is a bed इस पे हम सोते है तो हम यहां पे देखो हमने bed यहां पे दिख रहा है हमें bed इसलिए हमें उसे bedroom में जॉइन किया यहां पे क्या है oven oven हम कहां पे रखते है kitchen So we have joined it in kitchen Next is a mirror and a table ये कहाँ पे रखते हैं हम bedroom में Right Next is a mixer Where do we keep in mixer? In kitchen Next is a teapot Where we keep teapot? In a kitchen This is a big cupboard Yes or no हमारे bedroom में रहते हैं हम कपडे रखते हैं इस कबड में Right हम बहुत सारे कपडे हमारे घर के जो पहनने के डेली उसके कपडे होते हम किस में रखते हैं? कबड में और वो कबड हम kitchen में रखते हैं क्या? No We keep our cupboard in a bedroom So we have joined it in a bedroom Next is a fridge Last one is a fridge Fridge में हम हमारी daily routine वाली जो भी खानी की चीज़ी रहते हैं वो हम रखते तो हम वो fridge कहाँ पे रखेंगे? Yes In a kitchen Okay Now you also do the same आप भी ये activity करो And parents should also help their children Parents ने भी अपने बच्चों को help करना है Okay And मुझे इसका photo भेजना है Thank you प्रूप में प्रूप जो भेजना है